नमस्कार दोस्तों, मैं पूर्णिमा शंकर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ Rashi Upchar में। दोस्तों, ये महीना बहुत ही शुभ है क्योंकि इस महीने बहुत सारे त्यौहार पड़ रहे हैं और अब हमारा आने वाला त्यौहार है diwali. तो आइए जानते हैं कि diwali kab hai, चौबीस या पच्चीस अक्टूबर को, क्या है सही तिथि, शुभ मुहूर्त और लक्ष्मी गणेश पूजन विधि। दोस्तों, हर साल कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को diwali मनाई जाती है। इस दिन धन की देवी माँ लक्ष्मी और गणेश जी का पूजन किया जाता है। शास्त्रों में diwali को सुख समृद्धि प्रदान करने वाला त्यौहार माना गया है। मान्यता है कि इस दिन माँ लक्ष्मी अपने भक्तों के घर आकर उन्हें धन धान्य का आशीर्वाद प्रदान करती है। दीपावली से पहले धनतेरस मनाया जाता है और हर साल की तरह इस साल भी diwali की तिथि को लेकर काफी कंफ्यूजन है। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि दो हज़ार बाईस में सही तिथि क्या है, लक्ष्मी पूजन की शुभ मुहूर्त और इसकी puja vidhi के बारे में। दोस्तों, दो हज़ार बाईस में कार्तिक माह की अमावस्या तिथि चौबीस और पच्चीस अक्टूबर को दो दिन diwali पड़ रही है। हालांकि चौबीस अक्टूबर को प्रदोष काल में अमावस्या तिथि होने के कारण दीपावली का पर्व चौबीस अक्टूबर सोमवार को ही मनाया जाएगा। पूजा का शुभ मुहूर्त होगा चौबीस अक्टूबर शाम छह बज के तिरपन मिनट से शाम आठ बज के सोलह मिनट तक। शास्त्रों के अनुसार diwali पर लक्ष्मी गणेश जी की पूजा की जाती है। लक्ष्मी पूजन प्रदोष काल और शुभ मुहूर्त में करना श्रेष्ठ माना जाता है। प्रदोष काल यानी कि संध्या काल के समय घर के पूजा स्थल पर एक साफ चौकी पर लाल वस्त्र बिछाकर लक्ष्मी गणेश जी की प्रतिमा को स्नान कराकर चौकी पर स्थापित करें। पूजा स्थल में जल से भरा कलश रखें। कलश के अंदर एक सिक्का, सुपारी, गेंदे का फूल और अक्षत डालें। कलश पर आम या अशोक के पांच पत्ते भी लगाएं। अब कलश को एक छोटी सी थाली से ढके जिसके ऊपर चावल रख दें। अब सबसे पहले घी के दीपक जलाएं। लक्ष्मी गणेश जी की प्रतिमा को तिलक कर सभी पूजन सामग्री जैसे खीर, बताशे, पंचमेवा, गुड़, फल, फूल, मिठाई, माँ लक्ष्मी जी को कमल का फूल एवं कौड़ियां अर्पित करें। अब माता लक्ष्मी के मंत्रों का जाप और श्री सूक्त पाठ करें। diwali पर महालक्ष्मी पूजन के बाद तिजोरी व बही खाते की पूजा भी होती है, इसलिए इन्हें भी तिलक कर पूजा करें। इसके बाद लक्ष्मी गणेश जी की कथा सुने और फिर आरती करें। पूजा के बाद घर के सभी कोनों में दिया जलाएं। मान्यता है कि इस दिन लक्ष्मी गणेश जी के साथ धन के देवता कुबेर जी का भी पूजन करना बहुत शुभ होता है। तो दोस्तों, ये थी कि diwali puja vidhi. शास्त्रों के अनुसार हर साल diwali के दिन माँ लक्ष्मी और गणपति जी की पूजा का विधान है। माना जाता है कि इस दिन लक्ष्मी गणेश जी की पूजा करने से सुख समृद्धि, धन संपदा, ऐश्वर्य वैभव का आशीर्वाद प्राप्त होता है।
कार्तिक मास में आने वाली दीपावली के दौरान किसी भी नए कार्य की शुरुआत करें और किसी वस्तु की खरीदारी करना शुभ माना जाता है। यह पर्व अंधकार पर प्रकाश, अज्ञान पर ज्ञान, असत्य पर सत्य और बुराई पर अच्छाई का उत्सव मनाया जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद है अब आपको पता चल गया होगा कि diwali कब है, कैसे करनी है पूजा। अगर आपको पूजा को लेकर कोई भी मन में शंका है तो मुझे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा और इसी तरीके से मेरे चैनल पर प्यार बनाए रखिएगा। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिएगा राशि उपचार। धन्यवाद।